नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। किसान बगीचे में मसालों की खेती कर कमा सकते हैं अतिरिक्त धन। आज से लीजिए Bihar में Marine Drive का मजा। पहले की तरह आज से चलेंगी सभी ट्रेनें। Bihar के इन आठ जिलों में हल्की से मध्यम बारिश की प्रबल संभावना। आज से शुरू हुआ विधानसभा का Monsoon सत्र। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से लीजिए Bihar में Marine Drive का मजा। Bihar में बढ़ते सड़क जाल के बीच आज शाम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Marine Drive यानी जेपी गंगा पथ का उद्घाटन कर दिया है। इसके साथ ही राजधानी पटना के ड्रीम प्रोजेक्ट अटल पथ फेज दो और मीठापुर आरओबी पर भी आज से गाड़ियां दौड़ने लगेंगी। इन सड़कों पर आवागमन शुरू होने से पटना के लोगों और खास करके उत्तर Bihar आने जाने वाले लोगों को काफी सुविधा होगी। Bihar के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने कहा कि करीब तीन हजार तीन सौ इक्यासी करोड़ की योजना है। इसका पहला फेज पूरा हो गया है। जेपी गंगा पथ से जेपी सेतु पथ का कनेक्शन हो रहा है और अटल सेतु से जेपी गंगा पथ का कनेक्शन हो रहा है। वहीं आर ब्लॉक और बेली रोड से अटल पथ होते हुए जेपी सेतु से उत्तर Bihar जाना और भी सरल हो जाएगा। किसान बगीचे में मसालों की खेती कर कमा सकते हैं अतिरिक्त धन। Bihar सरकार किसानों की आमदनी बढ़ाने को नित नए प्रयोग कर रही है। इस बीच Bihar के किसान बगीचों में लोग खाली जगह पर अब मसालों की खेती कर पाएंगे। ये वैसे मसाले हैं जिन्हें धूप की जरूरत नहीं पड़ती है। मसालों की खेती इसी साल प्रयोग के तौर पर शुरू होगी। इसके लिए ओल, अदरक और हल्दी का चयन किया गया है। अभी राज्य के बारह जिलों के बगीचों में इनकी खेती शुरू होगी। Bihar सरकार ने किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए ये योजना निकाली है। साथ ही किसानों के खाली जमीन भी प्रयोग में आ जाएंगे। योजना के तहत बगीचे में मसाले की खेती करने वाले किसानों को तकनीकी सहायता तो सरकार देगी ही, बीज और खाद की कीमत का आधा पैसा भी सरकार देगी। इंटीग्रेटेड फार्मिंग योजना के तहत किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए कृषि विभाग ने इस पर काम शुरू कर दिया है। इस योजना के लिए जिन जिलों का चयन किया गया है उनमें वैशाली, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, दरभंगा, समस्तीपुर, बेगूसराय, सहरसा, खगड़िया और भागलपुर शामिल है। पहले की तरह आज से चलेंगी सभी ट्रेनें। Bihar में अग्निपथ स्कीम को लेकर हुए हिंसक प्रदर्शन की वजह से बाधित रेल सेवाएं आज से पुनर्तः बहाल हो गई है। आपको बता दें कि पटना गया रेलखंड पर गुरुवार को भी पटना हटिया ट्रेन रद्द रही। हालांकि इस रूट पर लगभग अंठानवे फीसदी ट्रेनों का परिचालन हुआ। देर रात गंगा दामोदर एक्सप्रेस को भी चलाने की तैयारी दिखी। पिछले दो दिनों में आठ से लेकर दस नंबर प्लेटफॉर्म पर गहमा गहमी बढ़ी है। कामकाजियों की लाइफलाइन कहीं जाने वाली इस रूट की पैसेंजर ट्रेन में काफी भीड़ दिखी। Patna junction, Rajendra terminal, Pataliputra junction, Danapur सहित दानापुर रेल मंडल के स्टेशनों पर यात्रियों की भीड़ दिखने लगी है। टिकट काउंटर पर भी लंबी कतारें दिख रही हैं। पिछले दो दिनों में अनारक्षित टिकटों की बिक्री में काफी बढ़ोतरी हुई। रेल परिसरों में सुरक्षा बलों की संख्या अब भी है, लेकिन धीरे धीरे स्थिति सामान्य होने से यात्रियों के साथ रेल प्रशासन ने भी राहत की सांस ली है। आज से शुरू हुआ विधानसभा का Monsoon सत्र। Bihar विधानसभा का Monsoon सत्र आज से शुरू हो चुका है, जो कि लगातार पांच दिन यानी कि 30 जून तक चलेगा। सत्र के दौरान जनहित से जुड़े करीब आधा दर्जन विधेयक पेश किए जाने की संभावना है। हालांकि जिसका डर था वही हुआ।
आभास हो रहा था कि विपक्ष अग्निपथ स्कीम को लेकर हंगामा करेंगे और ऐसा ही हुआ। सुबह 11 बजे विधानसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो सदन में सबसे पहले अग्निपथ योजना के खिलाफ वामपंथी दलों के विधायकों ने बोलना शुरू कर दिया। विधानसभा अध्यक्ष ने समझा बुझाकर उन्हें शांत कराया तो उनका प्रारंभिक संबोधन शुरू हो पाया। इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने बताया कि इस बार सदन में उत्कृष्ट विधायक चुनने की प्रक्रिया शुरू हो रही है, इसलिए सभी को इसमें सुझाव देना चाहिए। इसके अलावा विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने मौजूदा सत्र के लिए अभ्यासी सदस्यों के नाम की घोषणा की है और कार्य मंत्रणा समिति का गठन भी किया है। इसके बाद विधानसभा में राज्यपाल द्वारा स्वीकृत विधायकों को रखा गया है। सदन में मौजूदा वित्तीय वर्ष के लिए अनुपूरक बजट भी रखा गया है। Mobile app Vamis से होगी निर्माण से जुड़े विभागों की मॉनिटरिंग। अब पेपरलेस तरीके से निर्माण कार्य का तेजी से कामकाज हो सकेगा। आपको बता दें कि राज्य में अब सभी निर्माण योजनाओं की मॉनिटरिंग नए mobile app से होगी। जी हां, mobile app Vamis works accounts management information system द्वारा की जाएगी। इस ऐप के माध्यम से भवन निर्माण विभाग, जल संसाधन विभाग, लघु जल संसाधन विभाग, पीएचईडी, ग्रामीण कार्य विभाग और पथ निर्माण विभाग में एक जुलाई से कामकाज की शुरुआत हो जाएगी। इस ऐप की मदद से राज्य के निर्माण कार्य विभाग के अधिकारी अपने क्षेत्र की योजनाओं से संबंधित रियल टाइम अपडेट्स अपलोड करेंगे। साथ ही अधिकारी विभिन्न योजनाओं के स्थल निरीक्षण के दौरान कार्यस्थल से ही परियोजनाओं के संबंध में जरूरी सूचनाओं को अपलोड करेंगे। आपको बता दें कि जल संसाधन, लघु जल संसाधन, पीएचईडी, ग्रामीण कार्य और पथ निर्माण विभाग से एक जुलाई से कामकाज की शुरुआत होने वाली है। एक बार फिर petrol diesel के बढ़े दाम ने दिया आम लोगों को झटका। Bihar में एक बार फिर से petrol diesel के दाम बढ़ गए हैं। Bihar में आम जनता को एक बार फिर झटका लगा है। तेल कंपनियों ने petrol और diesel की कीमतों में बढ़ोतरी की है। पटना, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, गया, भागलपुर समेत अन्य शहरों में petrol diesel के दाम में शुक्रवार को उछाल देखा गया। राजधानी पटना में तेल कंपनियों ने आमजन को झटका दिया है। यहाँ petrol पैंतीस पैसे और diesel बत्तीस पैसे महंगा हो गया। पटना में शुक्रवार को petrol एक सौ सात दशमलव पांच नौ रुपए और diesel चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर की दर पर बिक रहा है। वहीं भागलपुर में petrol की कीमत में बीस पैसे की बढ़ोतरी तो वहीं diesel में उन्नीस पैसे की बढ़ोतरी के साथ petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो शून्य रुपए और diesel की चौरानवे दशमलव सात पांच रुपए प्रति लीटर है। सत्ताईस से उनतीस जून तक परिवर्तित होगी इन ट्रेनों के मार्ग। समस्तीपुर रेल मंडल में दोहरीकरण के चलते कई ट्रेनों को रेलवे ने रद्द कर दिया है। वहीं कई ट्रेनों का रूट बदल दिया गया। आपको बता दें कि 25 से 29 जून के बीच बदले हुए रेल मार्ग से रेल चलेगी। वहीं 27 से 29 जून तक एक दो पांच पांच सात मुजफ्फरपुर आनंद विहार टर्मिनल सप्तक्रांति सुपरफास्ट एक्सप्रेस अपने निर्धारित मार्ग मुजफ्फरपुर नरकटियागंज गोरखपुर के स्थान पर परिवर्तित मार्ग मुजफ्फरपुर छपरा गोरखपुर के रास्ते जाएगी। इसके साथ ही 27 से 29 जून तक एक नौ शून्य तीन आठ बरौनी बांद्रा अवध एक्सप्रेस अपने निर्धारित मार्ग नरकटियागंज गोरखपुर के बदले छपरा गोरखपुर के रास्ते जाएगी। वहीं 25 से 27 जून तक एक नौ शून्य तीन सात बांद्रा टर्मिनल बरौनी अवध एक्सप्रेस अपने निर्धारित मार्ग गोरखपुर नरकटियागंज मुजफ्फरपुर के बदले गोरखपुर छपरा मुजफ्फरपुर के रास्ते आएगी। आपको सलाह दी जाती है कि यह संक्षिप्त जानकारी है। विशेष जानकारी के लिए आप आईआरसीटीसी की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Bihar के इन आठ जिलों में हल्की से मध्यम बारिश की प्रबल संभावना। दक्षिण Bihar के लोगों को झमाझम बारिश की चाह अभी भी पूरी नहीं हुई है। Monsoon आने के बाद भी दक्षिण Bihar के लोगों को बूंदाबांदी बारिश से ही संतोष करना पड़ रहा है। हालांकि आज राजधानी पटना सहित कई जिलों में मौसम सुहाना हुआ। इस बीच मौसम विभाग ने राज्य के राजधानी पटना सहित सारण, बक्सर, अरवल, जहानाबाद, गया, नालंदा, नवादा, शेखपुरा और जमुई जिले में हल्की से मध्यम बारिश की प्रबल संभावना जताई है। इस मौसम को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है और लोगों से अपील की है कि वो इस दौरान सतर्क रहे, क्योंकि बिजली और तेज हवाओं की प्रबल संभावना है जिससे नुकसान पहुंच सकता है। अगर शहर में आप भी बनाने जा रहे हैं घर तो ले लीजिए यह जानकारी। अगर आपको Bihar के किसी भी शहर में अपना घर बनाने की सोच रहे हैं तो इस खबर को ध्यान से सुनने की जरूरत है। दरअसल बात यह है कि शहर में घर बनाने के लिए आपको कुछ नियमों का पालन करना होगा, जिसके तहत आपको नियमानुकूल नक्शा बनवाना और उसे निर्माण कार्य शुरू करने से पहले ही स्वीकृत करवाना होगा। Bihar सरकार ने इसके लिए नया पोर्टल तैयार किया है। इसके तहत ही राज्य भर के सभी नगर निकायों के मकान का नक्शा पास होगा और सारी व्यवस्था केंद्रीकृत होगी। नगर आवास विभाग के निर्देश के बाद से पटना नगर निगम ने नक्शा बनाना शुरू कर दिया है। अभी तक पटना नगर निगम में पंद्रह नए नक्शे के लिए आवेदन आए हैं और अभी पूर्व की व्यवस्था के तहत इकतीस अगस्त तक नक्शा बनाया जाएगा। Rangbaz के तीसरे सीजन का पहला पोस्टर हुआ जारी। सिवान के बाहुबली माने जाने वाले पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन के निधन का एक साल से ज्यादा समय गुजर चुका है, लेकिन जिले भर में आज भी उनका नाम उसी अंदाज में लिया जाता है और उनकी छवि बरकरार है। उनके जीवन की कहानी इतनी रोचक है कि हर कोई उन्हें जानना चाहता है और जान भी पाएगा, क्योंकि पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन को अब हर कोई अपने टीवी या फोन में देख पाएगा। आपको बता दें कि Rangbaz नाम की एक वेब सीरीज के तीसरे सीजन का पोस्टर जारी कर दिया गया है, जो कि शहाबुद्दीन की जिंदगी से मिलती जुलती है। हालांकि मेकर्स ने इस बात से इनकार कर दिया है कि ये वेब सीरीज पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन की जिंदगी पर आधारित है। आपको बता दें कि इस वेब सीरीज की घोषणा के समय हिना शहाब ने आपत्ति जाहिर की थी। उन्होंने इसके निर्माण पर रोक लगाने की मांग की थी। बाढ़ कंट्रोल रूम 24 घंटे कर रही है कार्य। Monsoon का महीना चल रहा है। उत्तर Bihar और Simanchal की नदियां उफान पर है। वहीं गंगा, महानंदा और कोसी के साथ साथ लगभग एक दर्जन नदियों में घिरे हुए कटिहार जिला बाढ़ के मामले में रेड जोन माना जाता है। इसलिए बाढ़ के दस्तक के साथ ही यहां प्रशासन इसे लेकर काफी गंभीर हो जाती है। इसके अलावा महानंदा कंट्रोल रूम के ठीक बगल में बेतार कक्ष भी स्थापित है, जिसके माध्यम से सूचनाएं आदान प्रदान की जाती है। बाढ़ नियंत्रण कक्ष के प्रभारी सहायक अभियंता ने कहा है कि एक जून से ये कंट्रोल रूम पूरी तरह चौबीस घंटे संचालित हो रही है और तीन शिफ्ट में अक्टूबर महीने के अंत तक ये कंट्रोल रूम काम करता रहेगा और इसके माध्यम से ही न सिर्फ नदियों की ताजा स्थिति पर जानकारी ली जाती है, बल्कि जल स्तर पर रिपोर्ट भी जारी किया जाता है। उन्होंने कहा कि यहां होने वाली प्रत्येक घटना की जानकारी मुख्य अभियंता सहित पटना में भेजी जाती है। इसके अलावा महानंदा बाढ़ कंट्रोल रूम के telephone number zero six four five two two three nine seven nine one पर भी बाढ़ से जुड़े कटिहार जिला के कोई भी स्थिति से लोग सीधा इस कंट्रोल रूम को अवगत करवा सकते हैं। विधायक अनंत सिंह से लेकर मंत्री जीतन राम मांझी ने दी अपनी संपत्ति की गलत जानकारी। Bihar के अधिकतर मंत्री और विधायक अपनी संपत्ति का गलत ब्यौरा देते हैं, लेकिन अब ऐसे मंत्री और विधायक नपेंगे। जी हां, आपको बता दें कि Bihar विधानसभा चुनाव 2020 में जीत हासिल करने वाले 243 में से 40 विधायकों ने अपनी संपत्ति का गलत ब्यौरा अपने हलफनामे में प्रस्तुत किया था। इसमें 10 विधायक ऐसे हैं जिनकी संपत्ति में काफी गड़बड़ी मिली है। कुछ की गड़बड़ी हलफनामा में दर्शाई गई संपत्ति से 20 करोड़ अधिक तो कुछ की 10 करोड़ अधिक मिली है। इसमें सभी जदयू, भाजपा, राजद, हम, कांग्रेस समेत अन्य सभी पार्टियों के विधायक हैं। बाहुबली विधायक अनंत सिंह और पूर्व सीएम जीतन राम मांझी का नाम भी इसमें शामिल है। कुछ तो वर्तमान सरकार में मंत्री भी बने हुए हैं। अब ऐसे मंत्रियों और विधायकों पर कार्रवाई की जाएगी।
महाराष्ट्र में राजनीतिक संकट पर तेजस्वी का भाजपा पर हमला। महाराष्ट्र में अभी राजनीतिक संकट पूरी तरह से गहराई हुई है। इसी बीच Bihar के सियासी गलियारे में भी इसकी चर्चा तेज है। इसको लेकर जब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से सवाल किया गया तो तेजस्वी यादव ने कहा कि जहां भी एंटी भाजपा गवर्नमेंट होती है उसको चैन से रहने नहीं देना चाहती है भाजपा। हर तरीके से, हर ताकत से स्टेबल गवर्नमेंट को अनस्टेबल करने में लगी रहती है। किसी भी प्रकार से हाईजैक करने की मंशा है, पूरे देश को हाईजैक करके रखा है। अगर सरकार चलेगी तो भाजपा की, नहीं तो नहीं चलेगी, ये तो तानाशाही है। देश भर में बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले और इसने स्वास्थ्य विभाग की बढ़ा दी है चिंता। देश भर में लगातार कुछ दिनों से डराने वाले कोरोना केसेस सामने आ रहे हैं। इससे ऐसा लग रहा है कि कोरोना की स्थिति दिन प्रतिदिन गहराते ही जा रही है। आपको बता दें कि देश भर में पिछले 24 घंटे के अंदर कोरोना के 17,000 से अधिक नए कोरोना के मामले सामने आए हैं। इस बीच पिछले 24 घंटे में 13 लोगों की जान जाने की खबर आई है। हालांकि बीते 24 घंटे में तेरह लोग स्वस्थ भी हुए। इस समय कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या अट्ठासी हजार के ऊपर पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक आज यानी शुक्रवार को जारी पिछले चौबीस घंटे के अपडेट के अनुसार कुल सत्रह हजार तीन सौ छत्तीस कोरोना केस सामने आए हैं। आयरलैंड पहुंची टीम इंडिया, कार्तिक ने साझा की तस्वीर। हार्दिक पांड्या की अगुवाई वाली भारतीय टीम आयरलैंड पहुंच चुकी है। अनुभवी विकेटकीपर बल्लेबाज दिनेश कार्तिक ने आयरलैंड पहुंचकर टीम के खिलाड़ियों के साथ तस्वीर साझा की। कार्तिक के साथ तस्वीर में दीपक हुड्डा, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, अर्शदीप सिंह, रवि बिश्नोई, यजुवेंद्र चहल और अक्षर पटेल नजर आ रहे हैं। बता दें कि भारतीय टीम आयरलैंड दौरे पर दो मैच की टी ट्वेंटी I series खेलने पहुंची है। चूंकि एक टीम इंग्लैंड में है जिसमें टीम के लगभग सभी अहम खिलाड़ी शामिल है। ऐसे में एक दूसरी टीम आयरलैंड पहुंची है जिसके कप्तान हार्दिक पांड्या है। भारत की टीम मैनेजमेंट ने उनको राष्ट्रीय टीम का कप्तान बनाकर आयरलैंड भेजा है। कोच की भूमिका में नेशनल क्रिकेट एकेडमी यानी एनसीए के अध्यक्ष वीवीएस लक्ष्मण है, क्योंकि टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़ इंग्लैंड में टीम के साथ है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया उनके नाम है महेश दास, दिलखुश कुमार, शंकर मुखिया, रवि दीवाना, नुन्नू कुमार, कुमार कौशल सिंह, अमन कुमार ओझा। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, बगीचों में मसालों की खेती से किसानों को अतिरिक्त धन अर्जित करने की यह योजना आपको कैसे लगी? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।